हेलो स्टूडेंट, वेलकम टो आज यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो स्टूडेंट आज इंबिसकेस करेंगे क्लास 10 में चप्टर 1 रियल नंबर कर सपोर्ट मटिरियल कोशें नंबर 10 में दिरखा कि HCF is always multiple of LCM, factor of LCM, divisible by LCM या A or C बोथ होंगे यह हमें बताना है, देखो, इसको समझाने के लिए मैं आपके लिए ले ले लेता हूँ, एक example जैसे कि मैंने एक लिए हमें यहाँ पे 16, दूसरा लिए 20, मैं इन दोनों का देता हूँ HCF, ठीक है 16 के मैंने factor किये हैं यहाँ पे, 28 जा 16, 24 जा 8, 22 जा 4, 21 जा 2, 20 20 के factor किये मैंने, 2, 10s are 20, 25s are 10 and 5s are 5 तो 16 के जो factor आए, वो कोन आया, 2 into, 2 into, 2 into, 2 और 20 के जो factor आए, वो निकल गया 2 into, 2 into 5 तो यानि कि मैं इसको ले सकता हूँ 2 की पावर 1, 2, 3, 4, 2 की पावर 4, इसे ले सकता हूँ 2 की पावर 2 into में 5 जो हमारा HCF होता है, वो दोनों के जो प्राइम factor निकल के आए हैं, उन में से दोनों के जो lowest norm होती हूँ 2 आए, दो है, दो है, दो की पावर कितनी है, दो, तो नहा लेंगे, इसमें दो पावर 5 की पावर है ही नहीं तो इसमें दोनों मेंसे नहीं लिया जाएगा दोनों मेंसे जो lowest होगे दोनों में देखना है नहीं है तो नहीं लेंगे तो यानि कि इसका जो factor एस सिफ निगल गया है वो कितना आया 4 आया निगल गया ठीक अब वहीं बात करें इनके LCM की LCM जो होता है वो दोनों में highest power होती है दोनों की highest power यानि कि prime factor दो की power 4 है यहां 2 है तो highest power कितनी चार इसे लेंगे इसकी power है कि इसमें है ही नहीं तो highest हो कौन माने जाएगा फन ही माने जाएगा यह ले लिया दो की power 4 को चार बार multiply करें 2 to the 4, 4 to the 4, 4 to the 8, 8 to the 16 16 को 5 से multiply है कितना आया 80 तो मेरा HCF आया 4 and LCM आया 80 अब option one by one चेप करते है जो multiple of LCM ठीक है जो HCF है वो LCM का multiple है यह बात नहीं है इसके multiple नहीं है factor of LCM ठीक है अगर factor of LCM का मतलब होता है कि अगर मैं 80 की factor करूंगा तो मैं इस 80 को ऐसे लिसकता हूँ 4 into 20 तो यह जो 4 है HCF है मेरा यह एक तरीके से इस 80 का ही क्या है factor है तो मेरा option कोन हो जाया गए यहां पे B यह लिखा divisible by LCM जो मेरा HCF है यानि की 4 4 में की 80 का डिवार चला जायागा यह भी possible नहीं है A और C A और C दोनों possible नहीं हो सकते एक साथ तो मेरा option हो जाया गए यहां पे B तो मेरा जो HCF होगा वो always क्या होगा LCM का factor होगा और इसी के साथ मेरा question number 10 यहां पे complete अब हम discuss करेंगे question number 11 बोला गया the all decimal number R जितने भी decimal number होते हैं सारे rational number होते हैं इन चारों के बारों में मैंने आपको introduction वीडियो के अंदर पढ़ाया था जिसमें मैंने बताया था rational number होते हैं जिसे हम P by Q की form में लिख सकते हैं बट rational के अंदर भी उन category को include किया जाता है जिनकी decimal form terminating होती है ठीक है terminating इन rational number हो नंबर होते हैं P by Q की form में नहीं लिखा जा सकता जिसके जो decimal formation है वो non terminating non terminating and non repeating non repeating इसमें terminating भी होती है और दूसके लावा non terminating non terminating but repeating ठीक है इसका मतलब है decimal के बाद में same same number repeat होता रहेगा उसे कहते हैं non terminating but repeating non terminating non repeating का मतलब है कि point के बाद में एक जैसा sequence में number नहीं आएंगे उल्टे सीधे continue चलते रहेंगे उसे कहते हैं non terminating but and non repeating real number के अंदर rational number को भी include किया जाता है rational को भी include किया जाता है integer में तो decimal आता ही रही है तो यहां पर कुल मिलागे conclusion निकल गया आता है देखो इसमें भी decimal की कुछ टम है हमें सारे decimal की बारें बोला गया है तो यह दोनों ही rational और irrational real number में include किया जाते हैं तो हमारा option हो जाया गसी क्योंगी आदे decimal इसमें आ रहे है और आदे decimal इसमें आ रहे है मुझे चीए सारे decimal तो सारे decimal तो real में आएंगे क्योंगी real में rational को भी include किया जाता है और rational को भी include किया जाता है ठीक है तो हमारा option हो जाया गए यहां पर C अब हम discuss करेंगे question number 12 which of these numbers always end with the digit 6 इन में से कौन सारे नमबर है जो हमेशा 6 के 6 पर end होगा तो जैसे कि मैंने आपे one by one करके example को try करते है पहले मैंने end की जगा 1 रखा कितना है 4 ठीक है फिर 1 की जगा मैं 2 रखके देखा 4 4 जा 16 3 रखके देखा 4 4 जा 16 16 4 जा 64 तो इसका end 4 से हुआ 6 से हुआ 4 से हुआ हर बार हमेशा 6 पर end नहीं हो रहा है तो option A तो मेरा नहीं हो सकता बात करते है option B की option B में देराकर 2 की power end मैंने 1 रखके देखा 2 आया फिर 2 रखके देखा 4 आया 3 रखके देखा 8 आया यहां तो 6 का कोई नाम हो निशाने नहीं option B भी नहीं हो सकता option C 6 की power end मैंने 1 रखके देखा 6 आया 2 रखके देखा 36 फिर मैंने यहां पर 3 रखके देखा 216 मैंने 4 रखके देखा 6 से 4 बर multiply करेंगे 1296 इसके हर बार end में कौन आ रहा है 6 आ रहा है तो मेरा option कोन हो जागा है यहां पर C इसी तरीके से चाहूं तो 8 को try कर सकते हो 8 की power 1 2 रखके देखा तो 64 आया अब देखो इसके end में कोन आ गया यहां पर 8 आया 6 आया तो option D भी नहीं हो सकता है तो मेरा option हो जागा यहां पर C और इसी के साथ ने लिए 2M ले सकते हो या 2M प्लेस में 2 या 2M प्लेस में 4 आप इसमें M की value कुछ भी assume करो M मेरा कोई integer है M है नी integer कोई भी integer रखो यहां पर हमेशा even number ही मिलेगा जैसे मालो मैंने M की जगा पर रखा 0 कितना answer आगा 0 is also even number M की जगा मैंने मैं रख के देखा 2 आया 2 भी एक even number है चैस में रख के देख लो M की जगा मैंने यहां पर 0 रख के देखा तो 2 को 0 चे गुना के 0 0 plus 2 कितना है 2 यह भी एक even number है चाहो तो आप इसमें रख के देख लो M की जगा पर इचा है आप यहाँ पे 6 रखे देखो प्लस 4, 2, 4, 6, 2, 2, 12 प्लस में 4, कितना आया? 16 ठीक है, तो ये भी मेरा कोने एक even number है, तो ये भी हो सकता है 2M, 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 2, 2, 2M, 4 ये सारे कोने even number के formation है तो मीद करता हूँ student आपको question समझ में आगया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, मिलते अगली वीडियो में ओके बाइबा, थैंक्यू